नमस्कार साथियों, ELEVATOR TECH GURU CLASSES में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज हम PRACTICAL करने जा रहे हैं और PRACTICAL में हम सीखेंगे ब्रिज RECTIFIER। ब्रिज RECTIFIER का सर्किट डायग्राम, ब्रिज RECTIFIER किस प्रकार से बनाया जाता है उसका आज हम PRACTICAL जानेंगे। डायोड के माध्यम से भी ब्रिज RECTIFIER बना के आपको दिखाया जाएगा और जो ऑलरेडी ब्रिज RECTIFIER बने हुए आते हैं वो भी आपको दिखाए जाएंगे। इससे पहले आपने PRACTICAL क्लास ली है centre tap full wave RECTIFIER की, वो क्लास आपको अच्छी तरीके से समझ में आई होगी, मैं आपसे आशा करता हूं। तो चलिए आज हम इनके बारे में, ब्रिज RECTIFIER के बारे में जानेंगे, कौन-कौन से पार्ट इसके अंदर होते हैं। तो इससे पहले मैं आपसे सभी से अनुरोध करता हूं कि जिन जिन साथियों को भी ELEVATOR का best engineer बनना है वो आज ही हमारी classes ज्वाइन करें। प्ले स्टोर पे हमारा application है ELEVATOR CLASSES, उसको आप जाके वहां से साइन अप करें, इंस्टॉल करके साइन अप करें, लॉगिन करें और हमारी क्लासें ज्वाइन करें। आपको क्लास में हर प्रकार से कंट्रोल पैनल के एक एक पार्ट के बारे में सिखाया जाएगा विद PRACTICAL, और हर एक चीज PRACTICAL के साथ आपको सीखने को मिलेगी। तो आज ही हमारे आप डिस्क्रिप्शन में देखिए, हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाओगे तो वहां पे आपको हमारा लिंक मिलेगा, वहां से प्ले स्टोर से आप उस, अ, लिंक के माध्यम से application को, अ, डाउनलोड करिए, इंस्टॉल करिए, उस, उसको, अ, वहां पे वीडियो मिलेगा, उस वीडियो के माध्यम से उसको आप, अ, साइन अप करिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी प्रकार इसमें आपको ब्रिज RECTIFIER में आपको किस किस चीज की आवश्यकता होती है। ब्रिज RECTIFIER में आपको ज्ञात है, पिछली जो आपने थ्योरिकल क्लास ली थी उसमें यह स्पष्ट हुआ था कि ब्रिज RECTIFIER में चार डायोड की हमें आवश्यकता होती है। कितने डायोड की? चार डायोड की। चार डायोड से ब्रिज RECTIFIER बनाया जाता है, जबकि centre tap full wave RECTIFIER में सिर्फ दो डायोड की आवश्यकता होती है। वो आपने पिछली क्लास में देखा PRACTICAL में। यहां पे हम चार डायोड का उपयोग करेंगे और चार डायोड के बाद अगर शुद्ध डीसी आप बनाना चाहते हो तो उसमें आपको एक कैपेसिटर की आवश्यकता है, वो एम्पियर के अकॉर्डिंग। मैंने बा-, बताया पिछली क्लास में भी कि अगर एक एम्पियर का आप लोड ले रहे हो तो वहां पे आपको स-, 1000 माइक्रोफेरेड का कैपेसिटर यूज करना है, और 2 एम्पियर का ले रहे हो तो वहां पे 2000 माइक्रोफेरेड कैपेसिटर मतलब 2200 का, और तीन, अ, अगर 3 एम्पियर का लोड आप ले रहे हो तो 3300, अ, माइक्रोफेरेड कैपेसिटर वहां पे आप यूज करोगे। तो अलग-अलग मतलब लोड के अकॉर्डिंग जितना लोड आप लो-, ले रहे हो उनके अकॉर्डिंग उनसे, अ, उसको जैसे 3 एम्पियर है तो 3 को, अ, 1000 से आप इंटू करोगे तो वो 3000 आपका हो जाता है। तो मिनिमम 3000 माइक्रोफेरेड का कैपेसिटर आपको वहां पे यूज करना है। आप बड़ा के कैपेसिटर यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और विशेष ध्यान रखें वोल्ट, वोल्ट लिखा होता है इस पे, जितना वोल्ट है, जितना वोल्ट आप ले रहे हो, जैसे मान लीजिए आपका 12 वोल्ट का है तो आपको कम से कम उसमें 25 वोल्ट का कैपेसिटर आपको लगाना है।
आप 24 वोल्ट ले रहे हो तो कम से कम 35 वोल्ट का आपको कैपेसिटर वहां पे यूज करना है। आप 35 वोल्ट ले रहे हो तो वहां पे 50 वोल्ट का कैपेसिटर, मतलब वोल्टेज बढ़ा के आपको लेना है, क्योंकि थोड़ा बहुत वोल्टेज अपना बढ़ के आता है। 12 वोल्ट का तो 12 पे से आपको 15, 16, 17 वोल्टेज आपको मिलता है। तो ये कैपेसिटर क्या है कि जितना वोल्टेज, जैसे 25 वोल्ट है, 25 वोल्ट से ज्यादा अगर इस कैपेसिटर पे मिलेगा तो ये कैपेसिटर शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। तो ये विशेष ध्यान रखें। और लोड के अकॉर्डिंग ये हीट हो जाएगा। अगर कम लोड, ज्यादा लोड आप ले रहे हो और कम माइक्रोफैराड का कैपेसिटर आप यूज कर रहे हो तो वो हीट होके भी शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। तो इन कंपोनेंट का विशेष ध्यान रखें। तो सबसे पहले